बिस्मिल्लार्माने रहीम, असलाम अलेकुम, कैसे हैं आप सब उम्मीद करते हैं कि आप सब अच्छे होंगे, तो आपने जो पिछला वीडियो देखा होगा, तो जो मेरा मेकप था, तो उसका रिव्यू दिया था, और हम मेकप कैसे यूज़ करते हैं, आज हम आपको उसका यूज़ देने जा रहे हैं, तो यह देखिए, यह लैकमे 925 का पॉंडेशन था, और इससे पहले हमने एनवाई का, एनवाई का प्रैमर यूज़ कर दिया था, इसके फेस पे तो जूट गया, शूट नहीं हो पाया, तो यह प्यारी सी डॉल हमारे घर आई थी तो सोचा, चलो इसी को पकड़ करके, इसका मेकप करते हैं, लाइट सा, और यह अगरी भी हो गई, यह बहुत प्यारी बच्ची है, आपका क्या नाम है बटा, खुशबू, अब आप सोचिए, इसका नाम खुशबू है, तो बच्चे तो ऐसे भी बहुत क्यूट होते हैं, माशालला स कराहा, हज़ा आप, आक किस लास में आपृती है, इसका, आप किस क्लास में पढ़ती हैं, तो यह सईका ने पढ़ती है, और यह यह सधी में पढ़ते हैं, तो यह सभीछ के पर चिपलू कर दिया, फ़हे है, कि अमारे बवायफे t inten Chinese of Second, एभा भास ने परते हैं। तो यह अब मेरा ये मेकप हॉल जो इसका रिव्यू हम मेकप कैसे करते हैं पसंद आएगा तो प्लीज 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 लाइक जरूर कर दीजेगा अब हम लगाने जा रहे हैं ये देखिए ये परपल का आईशेड़ो है और इसकी आग के उपर हम लोग एपलाई करते हैं इसकी पलक के उपर तो ये देखिए बिल्कुल है ना नैचुरल लूप क्योंकि एक छोटी सी बच्ची है तो उस हिसाब से इसका मेकप किया जा रहा है बिल्कुल लाइट वाला तो अब हम लगाने जा रहे हैं इसको आईलाइनर लगा रहे हैं बिटिया को फुषभू को तो मुझे तो आईलाइनर लगाना नहीं आता है और इसको एक ही मतलब पोट में लगाना होता अगर आपने हाथ रोका तो फिर समझ दीजे कि आपका जो आँकों का आईलाइनर है वो पैल सकता है मोटर पतला हो सकता है यह हम लोग बहुत ही लाइट वाला मेकप कर रहे हैं किसी दिन हम आपके साथ शादी में जाने के लिए जो हैवी मेकप किया जाता है उसका भी रिव्यू आपके साथ शेयर करेंगे देखिए कि आखे इसकी कितनी प्यारी लग रहे हैं खुश्बू अपनी आखे खोलिए बटा चलिए अब काजल लगा लीजिए तो अब हम काजल से पहले इसकी आखों में लैकमे का मस्कारा लगाएंगे आखे बंद करिए खुश्बू तो देखिए मस्कारा लग चुका है अब एपलाई होगा इनकी आखों में लैकमे का काजल जो वाटर्पूरूफ है और आपकी आखों में तेड़ तक पिकता है तो खुश्बू की आखे देखिए कितनी खुबसूरत लगनी माशायल्ला से तो खुश्बू हाई है माशायल्ला से खुबसूरत तो यह देखिए काजल लग चुका है यह इनकी आखों का पाइनल लुक है अब हम क्या लगाएंगे अब हम लगाएंगे लिपस्टिक तो यह देखिए ग्रेंटी का पिंक कलर है जो हमने आपके साथ शेयर किया था तो चलिए लिपस्टिक लगाना शुरू करते हैं और मेकप आपके फेस पे ऐसा होना चाहिए कि फिल्कुल हैवी से न लगे और मेकप नेचुरल होना चाहिए तो इस वक्त जो हमने आपके साथ मेकप का रिव्यू शेयर किया है यह नेचुरल है तो देखिए कैसे यह होट में होट अपना मिला ले रही है इनको इतना शौप है मेकप का तो लड़कियों को तो ऐसे भी शौप होता है मेकप का कुछ ही ऐसी होती होंगी सो में से 4-5% जिनको मेक अप नहीं पसंद होगा तो देखिए कितना खुबसूरत कलर है तो अब हम थोड़ा सा बलश यूज करेंगे खुश्बू के गालों पर थोड़ा हाइलाइट कर देंगे ये हमें तो खुश्बू बहुत अच्छी लग रही त्यार होने के बाद और मेरे सब्सक्राइबर और वीवर्स को बताना है कि आपको खुश्बू कैसी लगी आप सोच रहोंगी कि खुश्बू कौन है तो मेरी एक भाबी है जो मतलब नेबर है हमारी पडोसी है तो उनी की ये बेटी है जो बहुत ही क्यूट है बहुत ही प्यारी है माशयल्ला से तो ये आ गई थी वैसे तो हम ये मर्यम पे करने वाले थे लेकिन सोचा चलो खुश्बू के साथ कर लिया जाए खुश्बू जो है मेरी बहु को बहुत चाहती है मनलब बहुत प्यार करती है जब आती है तो अपनी भावी से मिलने ज़रूर आती है तो अब आप बताईए कि खुश्बू कैसी लग रही है आप सबको है ना प्यारी लग रही है आँखे बंद करिये खुश्बू ये देखिए बिल्कुल नैचुरल मेकप है खोल लिजो खुश्बू आंके खाया तो अगर ये छोटा सा मेरा मेकप का रिव्यू वाला ब्लॉग आपको अच्छा लगा होगा तो प्लीज लाइक कर दीजेगा और खुश्बू भी आपसे कहने जा रही है कि लाइक कर दीजेगा लाइक कर दीजेगा देखा तो बस आप छोटी सी खुश्बू की बात माननी है और बच्चे तो मन के सच्चे होते ही है तो आपको खुश्बू अपना मेकप करा के कैसा लग रहा है तो खुश्बू ने तो भी अपना फाइनल लुक देखा ही नहीं है तो खुश्बू को भी दिखला दो जिरा सा griev दो खुश्बू को कैसी लग रही हो तो बस यह मेरा नेच्रल से मेकप था तो जब हम कहीं जाते हैं तो बस ऐसे ही हम अपना हलका से मेकप कर लेते हैं तो चलिए फिर इस वीडियो को लाइक करने के बाद से मिलते हैं आप आप जो है आपके साथ हम नेक्स वीडियो में आप इसको जरूर लाइक करिएगा और शेयर करिएगा दूआ में याद रखिएगा अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा अल्ला हाफीस